अनुराग दोबाल ने मुनावर फारुकी के खिलाफ लोगों को बढ़काने की कोशिस की है आपने ये तो सुनाई होगा कि कुछ लोग ऐसे होते हैं जो आग में घी डालने का काम करते हैं और अल्रेडी ये मुद्धा काफी सेंसिटिव हो चुका है और मुनावर फारुकी की कुछ परसनल चीजे नेशनल टेलिविजन पर लाई जा रही है जो की पूरी तरह से गलत है अनुराग को भी बुरा लगता था जब उसकी ब्रो सेना का नाम लिया जाता था और अब खुद मुनावर की परसनल लाइफ को लेकर लोगों को बढ़का रहे हैं इनका ये कहना है कि जो लोग इस वुमिनाइजर का सपोर्ट कर रहे हैं उन्हें ये सोचने की जरूरत है कि क्या वे इसका सपोर्ट कर रहे होते अगर ये हैं उनकी अपनी बहन या बेटी होती इस तरीके से अनुराग धोबाल ने लोगों को ट्वीट करके बढ़काया है और पहली चीज तो ये है कि जिस तरीके से आईसा जो भी आरोप लगा रही है उसमें पूरा सच है ही नहीं और अगर वो इतनी सारी बाते बोल रही है तो मुनवर फारुकी के मूपर क्यों नहीं बोल रही है आईसा लोगों को इकटा करती है उनके मूपर बोलती है और कल भी जब मुनवर ने क्लोजर देने की बात की तो आईसा वहां से भाग गई और जाकर के साइड में रोने लगी दोस्तो अब बिग बोस के घर में मुनवर को पूरी तरह से बार निकालने की तैयारी चल रही है और घर के अंदर आएसा लोगों को जूट बोल बोल के मुनवर के बारे में भड़का रही है ताकि मुनवर ये शो नहीं जीत पाए